हेलो गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो ट्रेडर्स को फंड प्रोवाइड करती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं और आपके पास फंड नहीं है तो आप इस फर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इनके प्रोग्राम चूज कर सकते हैं, या तो आप इंस्टेंट फंडिंग वाला प्रोग्राम ले सकते हैं या बूट कैंप वाला प्रोग्राम ले सकते हैं। तो आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा।
Hello guys, welcome to forexsalary channel और इस वीक के forex market analysis में आपका स्वागत है। अगर आप पहली बार हैं इस चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, क्योंकि मैं forex से रिलेटेड काफी इंटरेस्टिंग और एजुकेशनल वीडियोस आपके लिए बनाता रहता हूं ताकि आप forex trading में प्रोग्रेस कर सकें। तो इस वीडियो में हम फोरकास्ट करेंगे सभी मेजर कमोडिटीज और मेटल और बिटकॉइन के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आने वाले हफ्ते में क्या-क्या न्यूज है जो इम्पैक्ट करेंगी trading की डायरेक्शन के लिए। तो सबसे पहले अगर आप चलें तो मेरी वेबसाइट पर यहाँ पर आप कैलेंडर में जा सकते हैं, forex कैलेंडर में, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आने वाले हफ्ते में जो भी न्यूज़ है जो इम्पैक्ट करेंगी। अगर आप देखें मंडे से लेके जो नेक्स्ट फ्राइडे तक का शेड्यूल है उसमें जो सबसे बिजी डे है, अगर मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँ तो वो है हमारे लिए थर्सडे। इस हफ्ते को थर्सडे बहुत बिजी होने वाला है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे बैंक अपने बैंक रेट के डिसीजन को यहाँ पर अनाउंस करेंगे। तो क्या इंपैक्ट करेगा, काफ़ी वॉलेटिलिटी रह सकती है। तो यहाँ पर मैं वार्न करूंगा कि आप इसे केयरफुली ट्रेड कीजिएगा। तो मंडे ट्यूसडे भी देखिए जो भी मेजर न्यूज़ है वो भी इंपैक्ट करेंगी, उनका डायरेक्शन रहता है, इन्फ्लेशन हो गई जो भी है। पर थर्सडे जो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले न्यूज़ साढ़े बारह बजे रात के, सुबह मॉर्निंग में अगर आप कहें कि साढ़े बारह बजे रात के जो आप देख सकते हैं, सबसे पहला एफ ओ एम सी प्रोजेक्शन, फिर इंटरेस्ट रेट डिसीजन और फिर फेड की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। ये सभी रात को हैं जो इंडियन टाइम के हिसाब से हैं। तो फेड का इंटरेस्ट रेट फोर से फोर पॉइंट फाइव के एक्सपेक्टेड है, हाइक हुआ तो काफ़ी यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉलेटिलिटी मिलेगी। उसके बाद फिर कॉन्फ्रेंस हो गई और एफ ओ एम सी की प्रोजेक्शन हो गई, तो यहाँ से ये इंपैक्ट डेफिनेटली करेगा। उसके बाद अगर आप चलें तो ओजी के ऊपर बैक टू बैक के ऊपर न्यूज है जो कि सुबह छह बजे, तो इवन आपका एशियन सेशन काफी वॉलेटाइल रहेगा, trading में काफी वॉलेटिलिटी यहाँ पर हो चुकी होगी ओजी पेयर्स में रिलेटेड। उसके बाद अगर हम आगे चलें तो दिन में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले स्विस फ्रैंक का, तो यहाँ पर भी इनका बैंक रेट का डिसीजन है जो आप देख सकते हैं S N B interest rate decision जो कि पॉइंट फाइव से वन परसेंट एक्सपेक्टेड है। फिर पाउंड के ऊपर अगर आप इवनिंग में देखेंगे तो यहाँ पर बैक टू बैक न्यूज है और अगेन बैंक ऑफ इंग्लैंड का इंटरेस्ट रेट डिसीजन जो भी थ्री से थ्री पॉइंट फाइव परसेंट एक्सपेक्ट जो वो भी हाई करेंगे। उसके बाद फिर आपका ईसीबी इंटरेस्ट रेट डिसीजन जो कि यूरो के लिए रहता है जो टू से टू पॉइंट फाइव परसेंट। तो कितने यहाँ पर देखिए फोरकास्ट हैं जो इंटरेस्ट रेट के डिसीजन है, तो थर्सडे काफी वोलेटाइल होने वाला है। तो मैं केयरफुली कहूंगा अगर आपके कोई टाइट स्टॉप लॉस हो आप इस दौरान तो वहां पर उनको टाइट ना लगाएं। और फिर आप देखिए उसके बाद जो भी न्यूज़ है वो आप सात बजे से लेकर आठ बजे तक यूएसडी के ऊपर, फ्राइडे के ऊपर, यूरो के ऊपर काफी न्यूज़ है जो कि आप देख सकते हैं, जो आप उसी हिसाब से फिर इनको फॉलो कीजिए। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट में।
तो सबसे पहले अगर हम देखें यूएस डॉलर इंडेक्स हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट कंटिन्यूसली डाउन मूवमेंट में यहाँ पर चल रही थी। यूएसडी में आपको देखिए वीकनेस यहाँ पर मिल रही है। कंटिन्यूसली मार्केट जब इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक किया, फिर कंटिन्यूसली हम डाउन ट्रेंड में यहाँ पर चलते हुए नजर, तो कुछ रिट्रेसमेंट होती है और उसके बाद कंटिन्यूसली डाउन तो एक्सपेक्टेड है कि यूएसडी में भी डाउन ट्रेंड मूवमेंट कंटिन्यू रहेगा, अनलेस जो न्यूज है, जो बैंक रेट की डिसीजन है, उससे कुछ इंपैक्ट मिले और यहाँ से फिर टर्न ऊपर की तरफ हो। तो चलिए देखते हैं बाकी पेयर्स में क्या इंपैक्ट रहेगा। गाइस, सबसे पहले अगर हम देखें यूरो यूएसडी, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट है, हम फोर आवर के चार्ट में है। हम यहाँ पर आप देखें, हम थर्ड दिसंबर इसके आसपास मैंने आपको बोला था कि हम इस लेवल को यहाँ पर कंटिन्यूसली ब्रेकआउट करते हैं तभी हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे और आप यहाँ से फिर टारगेट प्रॉफिट इस लेवल पर देख सकते हैं, या तो अगर हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं फिर डाउन की मूवमेंट देखें। आप देखिए मार्केट सीधा यहाँ पर आई, उसके बाद कंटिन्यूसली अप, तो इस लेवल को इसने होल्ड किया और स्लोली फिर ऊपर की तरफ मार्केट ने मूवमेंट दिया, तो, तो कुछ ज्यादा वॉलेटिलिटी यहाँ पर आपको मिली नहीं। अब आने वाले हफ्ते में यूरो यूएसडी में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए कंटिन्यूसली एक चैनल के अंदर हम यहाँ पर मूव कर रहे हैं और यहाँ पर आप देखिए एक डबल टॉप बनता हुआ नजर आ रहा है। मार्केट इस टॉप लेवल पर यहाँ पर आ चुकी है और एक रेंज के अंदर भी हम मार्केट में यहाँ पर मूव कर रहे हैं फर्स्ट दिसंबर से और दो वीक्स हो चुके हैं। तो अब देखना होगा क्या मार्केट इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेक करती है, कंटिन्यूसली जाती है तो 1.07745 हम यहाँ तक का टारगेट देखेंगे। अगर आप इसी रेंज के अंदर ही मैं कहूँगा कि आप अभी इसमें ट्रेड के लिए देख सकते हैं, अगर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी आपको मिले, ये लेवल ब्रेकआउट होता है, फिर यहाँ पर आप इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देखें दोबारा से। तो अगर ये हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं 1.0446 तो फिर हमारी डाउन की जो मूवमेंट है 1.03 के आसपास आ जाती है, फिर आप टारगेट देखें। तो अभी डिपेंड करेगा कि बैंक रेट का डिसीजन किस तरीके से मार्केट को लीड करे, डायरेक्शन मिले तभी हम मूवमेंट करेंगे। अभी यहाँ पर डबल टॉप बनता हुआ नजर आ रहा है, अगर यहाँ पर ब्रेकआउट होता है इस लेवल पे तो हम कंटिन्यूसली डाउन की मूवमेंट देखेंगे, नहीं तो आप कंटिन्यूसली फिर बाय के लिए देख सकते हैं मार्केट किस तरीके से स्लो जाएगी। तो यूरो यूएसडी में मैं थोड़ी वीकनेस यहाँ पर ऑब्जर्व करना चाहूँगा। अगला फिर गाइस हमारा पाउंड यूएसडी, यहाँ पर आप देखिए अगेन हम थे थर्ड दिसंबर, तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मार्केट को नीचे आने दीजिए, वेट कीजिए इस लेवल पर, क्योंकि यहाँ पर ही आपको बाई की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आप यहाँ से इसमें बाई कर सकते हैं और जो पिछला हाई है वहां तक का टारगेट देखिए। आप देखिए मार्केट डाउन नीचे आई, उसके बाद सेम उसी लेवल पे आई, तो कोई ज्यादा मूवमेंट नहीं है, पर फिर भी आपको एक डायरेक्शन उस हिसाब से मिली है। अगर हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो हम डाउन की मूवमेंट देखते हैं, फिर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर ऑब्जर्व करते हैं। आने वाले हफ्ते में पाउंड यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो सेम डायरेक्शन गाइस, यहाँ पर भी मार्केट एक चैनल में चल रही है। अगेन हम सेम उसी एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं, डबल टॉप, और अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट करते हैं तभी हम ऊपर की तरफ डायरेक्ट से देखें 1.26 तक का एरिया, या अभी आप चैनल के अंदर ही टारगेट देखें अगर आपको कुछ स्पाइक यहाँ पर मिलती है। मैं यहाँ पर ऑब्जर्व करूंगा कुछ शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले इस डबल टॉप एरिया में, अगर डाउन मूवमेंट मिलती है, पहला टारगेट आपका 121 और अल्टीमेटली फिर हम 119 तक का टारगेट यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर, अ, 1.22 इस लेवल को ब्रेकआउट करेंगे, इस चैनल को ब्रेकआउट करेंगे, तो हम कंटिन्यूसली डाउन की मूवमेंट यहाँ पर देख सकते हैं।
अगला फिर गाइस हमारा ऑजी यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखें हम थर्ड दिसंबर, तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था अगेन या तो हम इस लेवल को ब्रेकआउट करें तो ऊपर की तरफ बाय अपॉर्चुनिटी देखिएगा, टारगेट इस लेवल पर देख सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ से इसमें मूवमेंट देखिए, इस लेवल के आसपास ऑब्जर्व कीजिए, यहाँ पर हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे क्योंकि ये एक सॉलिड सपोर्ट है और यहाँ से फिर मार्केट ने दोबारा जंप करना शुरू किया। आने वाले हफ्ते में ओजी यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो same direction guys, euro GBP सभी पेयर्स में आप सेम मूवमेंट देख रहे हैं कि मार्केट इस लेवल पर आ चुकी है, पहुंच चुकी है। अब यहाँ पर वेट करना होगा क्या मार्केट इस लेवल को ऊपर की तरफ जाए या स्पाइक मिले फिर डाउन की मूवमेंट मिले, ये ब्रेकआउट होता है तो कंटिन्यूसली 64 तक का टारगेट देखेंगे क्योंकि न्यूज आने वाली है, काफी वोलेटिलिटी हो सकती है, मार्केट कुछ भी कर सकती है। और अगर हम इस लेवल को भी ब्रेकआउट करते हैं ऊपर की तरफ तो फिर 71 तक का टारगेट यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ऑब्जर्व करना चाहूँगा गाइज, अगर कुछ शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिले, स्टॉप लॉस थोड़ा ऊपर लगाएं और target profit within a range यहाँ पर मिल सकता है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, डिपेंड करता है। तो ऑब्जर्व कीजिए और उस हिसाब से फिर आप इसमें ट्रेड लीजिए। अगला पेयर गाइस हमारा एनजीडी यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखें सेम थर्ड दिसंबर आपको बोला था कि यहाँ से मार्केट अगर कंटिन्यूसली ऊपर जाती है तभी हम बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, नहीं तो आप डाउन मूवमेंट देखिएगा और इस लेवल तक का टारगेट आप देख सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, और फिर यहाँ से आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखिए, या फिर अगर नीचे जाती है मार्केट इस लेवल को भी ब्रेक करे तभी आप बाई करेंगे। आप देखिए मार्केट इस लेवल पर आई कंटिन्यूसली उसी लेवल तक यहाँ पर आपको देखिए एक अप डायरेक्शन यहाँ पर मिली है। अगेन बाकी पेयर की तरह ही यहाँ पर भी नेक्स्ट वीक में आप क्या देख सकते हैं, अगेन हम डबल टॉप इस लेवल पर यहाँ पर आते हुए बनते हुए नजर आ रहे हैं, तो हमें वेट करना हो। देखिए क्या ये इस चैनल को ब्रेक करती है, डाउन मूवमेंट मिलती है तो हम कंटिन्यूसली डाउन के मूवमेंट देखेंगे 61449 के आसपास। अगर हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं तो 65454, तो सिंपल रखना है, ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेट नहीं करना है। अगर न्यूज के दौरान हम इस लेवल को ब्रेक कर देते हैं, शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं और फिर डाउन मूवमेंट में आप इसमें से सेल कर सकते हैं। अगर हम लेवल ऊपर ब्रेक करें, इसको सस्टेन करता है, डेफिनेटली फिर आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखें। अगला फिर गाइस हमारा यूएसडी कैड, यहाँ पर हम थे सेकंड दिसंबर के आसपास। मैंने कहा था अगर हम यहाँ पर कंटिन्यूसली जाते हैं आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं इस लेवल के आसपास। देखिए मार्केट इस लेवल पर थी पर सीधा कंटिन्यूसली डाउन गई, वहां से इस लेवल को टच किया पर इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक नहीं किया और फिर दोबारा से कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही डाउन टर्न दिया है। तो हमें जो सेटअप मैं यहाँ पर आपको बोल रहा था अगर हमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिलती तभी आप इसमें सेल करते, तो वहां तक मार्केट नहीं गई पर इस लेवल पर थी, यहाँ से अगेन दोबारा किया सॉलिड, इस लाइन को यहाँ पर रेस्पेक्ट किया और दोबारा से मार्केट अप मूवमेंट दिया और यूएसडी पूरी तरीके से कैड के अगेंस्ट स्ट्रॉन्ग रहा। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी कैड में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर शार्प मूवमेंट आपको ऊपर की तरफ मिली और मार्केट यहाँ पर डाउन नीचे की तरफ मूवमेंट करती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर हमें ऑब्जर्व करना होगा क्योंकि जैसे मैंने बोला काफी न्यूज है, इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक करना होगा। अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं one point thirty five six six nine, तो फिर डाउन के मूवमेंट आप देखेंगे 134 तक का लेवल आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं या फिर 132। और अगर हम इस लेवल सपोर्ट को ब्रेक करते हैं तो आपके ऊपर के टारगेट 137 या फिर 139 के आसपास होने चाहिए।
अगला फिर गाइस हमारा यूएसडी जेपीवाई, यहाँ पर भी आप देखें हम थे सेकंड दिसंबर के आसपास, तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि गाइस यहाँ पर मार्केट क्या करेगी, जिगजैग करेगी, ऑर्डर बिल्ड होंगे या फिर रेंज में रहेगी, या फिर उसके बाद फिर आपको कुछ मूवमेंट मिले। तो आप यहाँ पर देखिए थोड़ा मूवमेंट यहाँ पर रहा, डबल बॉटम मिला और उसके बाद कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ उस लेवल तक नहीं पहुंच पाई है, फिर भी आपको एक अच्छा टारगेट यहाँ पर मिला होगा। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी जापानीज येन में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर एक डाउन मूवमेंट थी, उसके बाद एक अच्छा स्ट्रॉन्ग मूव दिया, अब दोबारा से मार्केट एक रिट्रेसमेंट करती हुई नीचे की तरफ आ रही है। तो अगर इस चैनल में ब्रेकआउट मिलता है गाइस डेफिनेटली आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। थोड़ा स्टॉप लॉस नीचे लेवल पे लगाइएगा, अगर आपको कुछ और बेटर अपॉर्चुनिटी मिले, डाउन मूवमेंट में मिले तो और भी अच्छा रहेगा। आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं यूएसडी जेपीवाई 137 या फिर 140 के आसपास, डिपेंड करता है न्यूज कैसी आई, यूएसडी में स्ट्रांगनेस आती है, स्ट्रेंथ मिलती है, तभी आप इसमें बाई करेंगे। तो यूएसडी जेपीवाई कंटिन्यूसली डाउन जाता है, तो अगर बेटर अपॉर्चुनिटी मिले इस लेवल पे नीचे स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाएं तो और भी बेटर है, आपको यहाँ पर टारगेट मिल सकते हैं कंसिडरिंग अपॉर्चुनिटी मिले, ठीक है। और उसके बाद फिर यहाँ से यहाँ तक का टारगेट देखें, नहीं तो मार्केट कंटिन्यूसली डाउन जा सकती है, कंटिन्यूसली नीचे की तरफ मूवमेंट हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगला फिर गाइस पाउंड येन, यहाँ पर आप देखें सेकंड दिसंबर मार्केट कंटिन्यूसली डाउन में चल रही थी। चैनल भी आपको बोला था कि अगर हम इसको ब्रेकआउट मिलता है, यहाँ पर आप देखिए ब्रेकआउट मिला तो आप टारगेट प्रॉफिट यहाँ तक देखिए, क्योंकि हम इस लेवल को यहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे थे कि यहाँ पर बाइक की अपॉर्चुनिटी आपकी हो सकती है और इस लेवल के पास मार्केट आई कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ और एक अच्छा खासा टारगेट आपको यहाँ पर दिया होगा। अब नेक्स्ट वीक में पाउंड येन में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस आप देखें मार्केट कंटिन्यूसली एक साउथ मूवमेंट ऊपर की तरफ मिला और यहाँ पर आ चुके हैं हम इस इंपल्सिव मूव के बाद अब यहाँ पर करेक्शन मूव यहाँ पर आप देख रहे हैं। अगर हम कंटिन्यूसली इस चैनल के अंदर चलते हैं तो हम 168 तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है नीचे की तरफ डाउन तो 164 तक का टारगेट देखेंगे। तो ऑब्जर्व कीजिए क्या मार्केट सेम इसी लेवल में चल रही है, ऊपर की तरफ जाती भी है, तो ये आपका 168 ऊपर का लेवल होना चाहिए। अगर हम ब्रेकआउट करते हैं इस चैनल का, डाउन मूवमेंट देखिएगा 164 के आसपास। अगला फिर गाइज हमारा ऑजी जापानीज येन, यहाँ पर भी आप देखें हम थे सेकंड दिसंबर, तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि मार्केट यहाँ से अब ऊपर की तरफ मूवमेंट दे रही है, तो कंटिन्यूसली आप ऊपर देखें मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर गई। यहाँ पर कहा था कि इस लेवल को ऑब्जर्व कीजिएगा, कुछ अगर यहाँ पर हम कंटिन्यूसली जाते हैं तो ऊपर तक टारगेट देख सकते हैं, नहीं तो शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आप देखिए कंटिन्यूसली एक सेम लेवल में हम यहाँ पर मूव किए। अब आने वाले हफ्ते में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो guys same again Aussie Japanese yen यहाँ पर कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मूवमेंट यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है। हम चैनल के अंदर यहाँ पर मूव कर रहे हैं। अगर यहाँ पर कुछ डाउन मूवमेंट होती है अगेन दोबारा से आप बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। चैनल के अंदर ही आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। टारगेट आपका 93,500 के आसपास होना चाहिए। अगेन अगर हम चैनल को ब्रेकआउट करते हैं तो 91 नीचे डाउन मूवमेंट आप देखेंगे। तो ऑब्जर्व कीजिए किस तरीके से ऑजी और जापानीज येन में आपको मूवमेंट मिलती है, तो उस हिसाब से फिर आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं।
अगला फिर गाइस हमारा यूएसडी स्विस फ्रैंक, तो यहाँ पर भी आप देखें हम थे सेकंड दिसंबर के आसपास। मैंने कहा था हम या तो इस लेवल के आसपास हम इस रेंज में रहेंगे, अगर ब्रेकआउट मिलता भी है तो ऊपर की तरफ टारगेट फिर हम देखेंगे। ये और भी बड़ी रेंज है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। आप देखिए छोटी रेंज में मार्केट इसी रेंज में यहाँ पर मिली है। यूएसडी स्विस फ्रैंक में कुछ ज़्यादा मूवमेंट आपको मिली नहीं है, ना ही हम इस लेवल को ब्रेकआउट कर पाए हैं क्योंकि हमारी ये जो सपोर्ट है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी स्विस फ्रैंक में आप क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो अब देखिए मार्केट यहाँ पर काफ़ी स्क्वीज होती हुई नजर आ रही है, इस सपोर्ट के आसपास भी आ चुकी है, डाउन मूवमेंट में भी है। तो अब यहाँ पर ऑब्जर्व करना होगा गाइस कि यहाँ पर क्या मूवमेंट मिलती है, किधर की तरफ हमें ब्रेकआउट मिलता है। अगर हम ऊपर की तरफ ब्रेकआउट यहाँ पर देखते हैं तो 96 तक का लेवल देखेंगे और इस लेवल को हम ब्रेकआउट करते हैं डाउन तो फिर हम शॉर्ट की पोर्शन देखेंगे और डाउन के लेवल फिर हम यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। तो ऑब्जर्व कीजिएगा यहाँ पर काफी वॉलेटिलिटी जैसे न्यूज आने वाली है उसके बाद काफी रहेगी। यूएसडी के ऊपर भी न्यूज है, स्विस फ्रैंक के ऊपर भी न्यूज है। अगला पेयर गाइस हमारा यूरो जीबीपी, यहाँ पर भी मैंने आपको बताया था कि मार्केट में एक डाउन मूवमेंट में हम यहाँ पर हैं और इस लेवल पे आकर हम स्क्वीज हो चुके हैं। तो सेकंड दिसंबर इस लेवल पर थे, इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट मैंने कहा था अगर ब्रेकआउट मिलता है तो टारगेट प्रॉफिट ऊपर की तरफ देखेंगे। यहाँ से ब्रेकआउट मिला, बाई की अपॉर्चुनिटी आपको डेफिनेटली यहाँ पर मिली। स्टॉप लॉस नीचे लगाएं तो आप यहाँ पर एटलीस्ट इसमें बाय कर सकते थे, पर मार्केट ज़्यादा कंटिन्यूसली ऊपर नहीं गई और सेम उसी लेवल में आ गई। अगर आपने बाय भी किया होगा तो आप यहाँ पर ब्रेक इवन में आउट हो गए होंगे। अब आने वाले हफ्ते में यूरो जीबीपी में हम क्या देखें तो गाइस यहाँ पर आप देखें हम एक रेंज में भी बन रहे हैं, इस लेवल को मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रही है और कंटिन्यूसली एक स्ट्रेंथ को हम यहाँ पर और इस सपोर्ट को हम यहाँ पर ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो अगेन आने वाले हफ्ते में डेफिनेटली आपको ब्रेकआउट मिलने वाला है। पॉइंट एटी एट ऊपर की तरफ अगर हम बाई की अपॉर्चुनिटी देखते हैं या फिर डाउन मोमेंट में जाते हैं तो 84 या फिर उससे नीचे फिर मार्केट कंटिन्यू, तो फिर हम शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अगला पेयर गाइस हमारा गोल्ड, यहाँ थे हम सेकंड दिसंबर के आसपास इस लेवल के आसपास थे। मैंने कहा था हम रेसिस्टेंस में आ चुके हैं, डबल टॉप भी बन रहा है और अगर हम इस लेवल को ब्रेक करते हैं तभी हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, नहीं तो मैंने आपको बोला था डाउन में आ जाइए, नीचे की तरफ देखिए, आप शॉर्ट टाइम के लिए सेल अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं और यहाँ पर फिर आप इसमें बाय करेंगे अगर आपको बेटर अपॉर्चुनिटी मिलती है या फिर कंटिन्यूस मार्केट जाती है तो यहाँ से फिर हम रेंज के लिए देखेंगे। आप देखिए मार्केट डाउन आई, अगर आपने शॉर्ट किया होगा तो भी आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी थी, यहाँ पर आप आउट हुए और इस लेवल में आप देखिए मार्केट ने फिर बाय ऑर्डर बिल्ड करने की शुरू की और फिर आप देखिए सेम उसी लेवल में आ चुके हैं। तो एक शॉर्ट और बाई दोनों अपॉर्चुनिटी आपको फोरकास्ट के हिसाब से यहाँ पर मिली होंगी। अब आने वाले हफ्ते में गोल्ड में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो गाइस अगेन आपने देखा होगा euro USD GBP USD same movement यहाँ पर भी मिल रही है, हम डबल टॉप बनाते हुए नजर आ रहे हैं। मार्केट एक कंटिन्यूसली डायरेक्शन में मूवमेंट में अप मूवमेंट जा रही है। अगर हम इस लेवल को ब्रेक करते हैं तो अगेन आप चैनल के अंदर टारगेट रखेंगे 1840 या 1873, कंटिन्यूसली हम ऊपर की तरफ जाएंगे। अगर यूएसडी में स्ट्रेंथ मिलती है, यूएसडी स्ट्रॉन्ग रहता है तो फिर डाउन मूवमेंट देखिए गाइज हम इस लेवल पर यहाँ पर आ सकते हैं और शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी आप देखेंगे तो यहाँ तक का टारगेट देखेंगे। अगर हम इस लेवल को भी ब्रेक करें तो फिर 1729 यहाँ तक की मूवमेंट आप इसमें देख सकते हैं। तो अगर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिलती है कर सकते हैं, यहाँ तक के टारगेट आप देख सकते हैं, डिपेंड करता है आपको स्पाइक आउट ना मिले, पर अगर हम कंटिन्यू ट्रेंड ऊपर की तरफ जाएंगे फिर हम इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे।
अगला फिर गाइस हमारा सिल्वर, यहाँ पर भी आप देखें सेकेंड दिसंबर, उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली डाउन जो आपको बोला था सेम उसी लेवल पर मार्केट आई, सेम गोल्ड की तरह ही यहाँ पर भी बाई की अपॉर्चुनिटी और एक अच्छा टारगेट यहाँ पर आपको मिला हुआ। आने वाले हफ्ते में अगेन सिल्वर में हम क्या देख सकते हैं तो सेम गाइस अगेन यहाँ पर हम इस लेवल पर आ चुके हैं। ऑब्जर्व करना हो क्या हम ब्रेकआउट मिलता है ऊपर की तरफ, मार्केट इस लेवल को सस्टेन करती है और फिर हम कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स तक का लेवल आप देख सकते हैं। नहीं तो यहाँ पर मैं ऑब्जर्व करूंगा इस रेंज के अंदर मार्केट इस लेवल पर आए, फिर आप यहाँ पे शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखें। अगर हम लेवल को ब्रेक कर देते हैं ट्वेंटी थ्री का शॉर्ट अपॉर्चुनिटी देखें और टारगेट आप ट्वेंटी के आसपास, ट्वेंटी टू के आसपास देख सकते हैं। और अगर हम कंटिन्यूसली जाएंगे भी तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास आप ऑब्जर्व करेंगे। अगला फिर गाइस हमारा ऑयल, यहाँ पर आप देखिए हम मार्केट में थे सेकेंड दिसंबर के आसपास। मैंने कहा था हम यहाँ पर इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, पर आप देखिए मार्केट यहाँ पर थी, इस लेवल चैनल के अंदर चल रही थी, कोई ब्रेकआउट ऊपर नहीं मिला, सीधा ऑयल में आपको वीकनेस मिली है, स्ट्रॉन्ग डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ, कोई बाय अपॉर्चुनिटी नहीं। तो जो अगर मैं अपॉर्चुनिटी देख रहा था बाय के लिए वो यहाँ पर हमें नहीं मिली और सीधा कंटिन्यूसली मार्केट डाउन में गई है। अब आने वाले हफ्ते में ऑयल में हम क्या देख सकते हैं, ये डाउन मूवमेंट आप देखेंगे कंटिन्यूसली हम नीचे की तरफ देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं क्या मार्केट इसमें कंटिन्यूसली चलती है, तो आप शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। जो हमारी सपोर्ट है वो सिक्सटी सिक्स तक का लेवल है। जब आपको कहीं पर भी ये चैनल ब्रेकआउट मिले वो यहीं से हो सकता है या फिर इस लेवल पर आकर यहाँ से हो सकता है, और फिर हम सेवेंटी फाइव तक का लेवल यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर चैनल में मूव कर रहे हैं डाउन मूवमेंट में शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, चैनल ब्रेकआउट मिले ऊपर की तरफ बाई देख सकते हैं। अगला फिर गाइस हमारा बिटकॉइन, यहाँ पर आप देखें तो मार्केट एक छोटी रेंज में चल रही है, कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिल रही है। और यहाँ से आप देखें इस लेवल के आसपास से सेकेंड दिसंबर, तो आ, मैंने कहा था अगर हम बाई की अपॉर्चुनिटी मिलती है इस चैनल में तो आप देख सकते हैं, पर ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं देखिए, वही देखिए कुछ ज़्यादा मूवमेंट यहाँ पर आपको मिली नहीं है। अगेन नेक्स्ट वीक में आप क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर एक रेंज के अंदर बनते हुए नजर आ रहे हैं। आने वाले हफ्ते में काफ़ी न्यूज है, यूएसडी के ऊपर भी है, डेफिनेटली आप यहाँ पर इसमें कुछ ब्रेकआउट मिल सकता है। तो अगर रेंज को हम ब्रेकआउट करते हैं ऊपर की तरफ तो कंटिन्यूसली हम एटीन या नाइनटीन थाउजेंड तक का टारगेट यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे। डाउन मूवमेंट मिलती है, यहाँ तक का टारगेट देखिएगा फिफ्टीन थाउजेंड, उसके बाद फिर आपको स्पाइक ऊपर की तरफ मिले, डिपेंड करता है यूएसडी वीक या स्ट्रॉन्ग, उसी हिसाब से फिर आप इसमें ये टारगेट ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगला फिर गाइस हमारा इथेरियम, यहाँ पर भी आप देखें तो हम थे सेकेंड दिसंबर और मैंने कहा था डाउन मूवमेंट देखिए, बाय अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिले बेटर रहेगा, स्टॉप लॉस नीचे लगाइए, टारगेट यहाँ तक का देख सकते हैं, जितना डाउन नीचे जाएगा उतना बेटर रहेगा। और सेम इस लेवल पर आई मार्केट, यहाँ पर अगर आपने बाय की अपॉर्चुनिटी देखी होगी तो ये एक अच्छा खासा टारगेट यहाँ पर भी आपको मिला होगा। अब आने वाले हफ्ते में क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर आप देखिए रिजेक्शन वन टू थ्री फोर और इस लेवल को यहाँ पर मार्केट एक तरीके से रिस्पेक्ट करती हुई नजर आ रही है। तो ऑब्जर्व करना होगा अगर यूएसडी में वीकनेस आती है तो डेफिनेटली ऊपर की तरफ मूवमेंट आप यहाँ पर देखेंगे और 1600 तक का टारगेट आप देखेंगे कि उससे पहले हमें कोई रेसिस्टेंस यहाँ पर दिख नहीं रही है। अगर हम इस लेवल को ब्रेकआउट कर देते हैं डाउन मूवमेंट में 1000 लेवल, उसके बाद फिर आप बाई की अपॉर्चुनिटी या फिर इस सपोर्ट लेवल के आसपास हो तभी आप देखेंगे। तो अगर यहाँ पर ब्रेकआउट करते हैं शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिएगा, टारगेट प्रॉफिट 150 या फिर 120 के आसपास, उसके बाद दोबारा से बाई अपॉर्चुनिटी मिले और फिर हम कंटिन्यूसली करते हैं तो फिर बाई करेंगे। और अगर हम यहीं से इसमें बाई के लिए देखते हैं तो डिपेंड करता है, जैसे मैंने बोला यूएसडी में बैंक रेट का डिसीजन कैसा रहता है, वीकनेस आती है, स्ट्रेंथ रहती है, वीकनेस, उस हिसाब से ऑब्जर्व करके आप इसमें बाई या सेल ऑब्जर्व कर सकते हैं। ये अगला पेयर गाइस हमारा यूएस थर्टी, यहाँ पर आप देखें हम थे सेकंड दिसंबर, मैंने आपको बोला था यहाँ पर हम बाई की अपॉर्चुनिटी देखें, डिपेंड करेगा इस लेवल को हम यहाँ पर होल्ड करते हैं। तो मार्केट देखिए कंटिन्यूसली इस लेवल पे आई, क्या हमें कोई बाई अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिली? नहीं। इस चैनल को भी ब्रेकआउट किया, अभी हम इस सपोर्ट लेवल पर ही हैं, तो कोई बाई अपॉर्चुनिटी नहीं मिली जो मैंने आपको बताया था। अगर हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, अगर मिलती है तभी हम यहाँ पर बाय करेंगे और टारगेट फिर उस हिसाब से देखेंगे, नहीं तो मार्केट कंटिन्यूसली डाउन मूवमेंट में यहाँ पर चल रही है। अब आने वाले हफ्ते में यूएस थर्टी में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर आप देखें हम कंटिन्यूसली अप थे इस मार्केट में, एक चैनल में इसको ब्रेकआउट मिला और अब डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ देख रहे हैं, तो हमारा जो टारगेट होगा वो थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगर हम इस लेवल को भी ब्रेक करेंगे तो थर्टी टू सेवन फिफ्टी या फिर थर्टी टू थाउजेंड नीचे की तरफ देख सकते हैं। और अगर हम इस चैनल में रिट्रेसमेंट कंटिन्यूसली जाती है तो डिपेंड करिए, वेट कीजिए कहाँ तक ये जाती है, और अगेन आपको शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर आप यहाँ से इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। स्टॉप लॉस इससे थोड़ा ऊपर लगाएं और फिर यहाँ से फिर आप टारगेट नीचे की तरफ देख सकते हैं। अगर कंटिन्यूसली यहाँ से जाए तो फिर यहीं से आप इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ऑब्जर्व करेंगे। अगला पेयर गाइस हमारा यूएस हंड्रेड, यहाँ पर भी आप देखें मैंने आपको बताया था सेम बाय की अपॉर्चुनिटी ऑब्जर्व करेंगे अगर हमें कुछ बाय अपॉर्चुनिटी मिलती है, नहीं तो आप चैनल के अंदर ही आप यहाँ पर मूव कर रहे हैं, मार्केट सीधा उसी लेवल पर भी है। तो देखिए मार्केट यहाँ पर थी सीधा डाउन मोमेंट नीचे उसी सपोर्ट लेवल पर आ चुकी है। सपोर्ट लेवल जो मैंने बोला था कि ये हमारा स्ट्रॉन्ग है, जब तक हम इसको ब्रेक नहीं करते अभी आप इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं देखें। अब आने वाले हफ्ते में यूएस हंड्रेड में हम क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर हम एक रेंज में यहाँ पर चल रहे थे और एक अच्छी खासी मूवमेंट यहाँ पर मिली। अब अगेन सेम यूएस थर्टी की तरह ही हम यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे कि क्या मार्केट इसी तरीके से कंटिन्यूसली ऑब्जर्व पर जाती है, तो आप टारगेट यहाँ तक ट्वेल्व थाउजेंड तक का देख सकते हैं, नहीं तो आपको शॉर्ट अपॉर्चुनिटी कहीं पर भी मिले स्टॉप लॉस ऊपर लगाइए, टारगेट प्रॉफिट नीचे रखिए, और ये अगर हम इस लेवल को भी ब्रेकआउट कर देते हैं तो वन टेन थाउजेंड तक की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर हम ऑब्जर्व करेंगे। तो गाइस ये मेरे हफ्ते का फोरकास्ट, आई होप इससे आपको कुछ हेल्प मिल रही होगी। जो भी सेटअप आपको मैं बताता हूँ, काफ़ी पेयर्स में बताता हूँ, आप सभी पेयर्स को आपको ट्रेड करने की जरूरत नहीं है, जो इनमें से आपको बेस्ट मिले उसके अकॉर्डिंग आपके सेटअप के हिसाब से आपको मैच करता हुआ दिखाई दे आप उसमें से ले सकते हैं। आपको एक डायरेक्शन मिल जाती है कि ये दस पंद्रह पेयर हैं, इनमें से कौन से मूव कर रहे हैं, और फिर अच्छी तरीके से फिर आप सेटअप के हिसाब से उन्हें ट्रेड कर सकते हैं। तो अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिलती है प्लीज़ कमेंट में बताइए, लाइक कीजिए वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप पहली बार हैं, क्योंकि forex से रिलेटेड आपको यहाँ पर एजुकेशनल वीडियो मिलते रहेंगे। और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.